ये जो दृश्य आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये वही जगह है जो कल तक तालाब बना हुआ था और यहाँ पर संघर्ष समिति के लोगों के द्वारा आंदोलन किया गया था। ये वही जगह है जिसकी खबर हमने the news post पर आपको कुछ दिन पहले दिखाई दी कि किस प्रकार से धनबाद के सिटी सेंटर से लेकर बरवड्डा तक ये जोड़ने वाली जो सड़क है, ये ISM के ठीक सामने में अगर हम बात करें, रानी बांध तालाब के ठीक सामने पर ये तालाब बन चुका है। एक तालाब हम रानी बांध देखते थे और ये दूसरा तालाब यहाँ पर देखते थे और बारिश के दिनों में यहाँ पर पानी जो है वो घुटनों से ऊपर लग जाता था और आने जाने में लोगों को परेशानी होती थी। तो ये जो इतनी चौड़ी सड़क हम देख रहे हैं, ये एक चौथाई इसका केवल बचा हुआ रहता था, बाकी सड़कों पर पानी लगा हुआ रहता था। इस गंदे पानी से बदबू आ रही थी। इस खबर को हमने तत्परता से दिखाया और साथ ही साथ आसपास के लोगों ने इस पानी को लेकर कई बार इन समस्याओं को लेकर आवाज़ उठाई। कल भी यहाँ पर संघर्ष समिति के लोग इस पानी में बैठकर आंदोलन कर रहे थे, जिसके बाद से नगर निगम की ओर से इस मामले को लेकर तत्परता दिखाई गई है। और ठीक मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि नगर निगम की यहाँ पर गाड़ी पहुंची हुई है पिछले कई घंटों से और यहाँ पर ये सफाई अभियान चल रहा है। जितने भी पानी थी यहाँ से उसका उठाव कर लिया गया है और साथ ही साथ सड़क क्योंकि टूट चुकी है, सालों साल यहाँ पर पानी लगा, पिछले 6-7 साल से इस सड़क की यही स्थिति बनी हुई है, तो सड़क भी टूट चुकी थी पानी की वजह से, तो इसकी भी भराई की जा रही है। आइए जो यहाँ पर सुपरवाइजर मौजूद हैं, हम उनसे बातचीत करते जानते हैं कि आगे क्या कुछ योजना है, क्योंकि ये समस्या का ये जो समाधान किया गया है ये टेम्परेरी सोल्यूशन है, परमानेंट सोल्यूशन अभी तक इसका कोई नहीं निकल पाया है। वार्ड नंबर 21 के सुपरवाइजर नरेश कुमार हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, हम इनसे बातचीत करते हैं, जानते हैं कि कब से यहाँ पर लगे हुए साफ सफाई की गई और बाकी किन किन चीज़ों को ध्यान में रखा गया। बताइए कि महीनों से पानी यहाँ पर लगा हुआ था, आज सुबह से हम देख रहे हैं कि यहाँ पर सफाई अभियान चल रहा है, पानी को यहाँ पर हटा लिया गया है।
नहीं, नगर निगम के द्वारा तो हमेशा यहाँ पे सफाई कार्य किया जाता है और जो जल जमाव का समस्या है ये आए दिन हम लोग इसको क्लियर कराते हैं। रीज़न ये है कि इसको तालाब में हम लोग डाल नहीं सकते और आगे का नाला अभी तक बन नहीं पाया है, क्योंकि यहाँ पे इनक्लोजमेंट है पब्लिक के द्वारा कि वो इसे पास नहीं होने देते हैं, जिस कारण से ये समस्या हमेशा उत्पन्न होती है। और निगम हमेशा प्रयासरत है इस चीज़ को जल्द से जल्द ख़त्म करने के लिए। हमारे नगर आयुक्त महोदय भी आकर यहाँ का सर्वे कर कर गए हैं और अभी हाल फिलहाल टेंडर भी हो चुका है, जो जल्द से जल्द इसका समाधान होगा। और अभी हम लोग सुबह से लगे हुए हैं, जो जितने जल जमाव थे आप देख रहे हैं इसको हमने ख़त्म किया है। और कुछ खड्डे बन रखे थे उसको हम लोगों ने अपने अपने स्तर पर भरने का कोशिश किया है और बाकी आगे CPWD का कार्य है, उनके इंजीनियर आए हुए थे, मुआयना कर कर गए हैं। बाकी अब देखिए कब तक शुरू करते हैं वो कार्य।
बिल्कुल आपने सुना कि हमने सुपरवाइजर से बातचीत की, इन्होंने बताया कि नगर निगम की ओर से हमेशा सफाई कराई जाती है, लेकिन सच्चाई यही है जो हमें अक्सर देखने को मिलती है कि यहाँ पर जल जमाव की स्थिति सालों भर देखने को मिलती है। बारिश के दिनों में ये और बढ़ जाती है, जिसकी वजह से कई बार यहाँ पर दुर्घटनाएं भी हुई हैं, कई बार लोग हादसे का शिकार हुए हैं। ये एक बार आपको हम दिखाना चाहेंगे, जो चौड़ी सड़क है, जब यहाँ पर पानी लगी रहती है यहाँ तक, तो केवल कुछ ही दूर का क्षेत्र खाली रहता है और लोग वहीं से आना जाना करते हैं। लेकिन आज हिसाब आज जिस प्रकार से यहाँ पर सफाई अभियान चलाया गया है, जो यहाँ पर पानी को उठाया गया है, तो अब क्योंकि यहाँ की सड़कें टूट गई हैं तो लोग उधर का रास्ता ले रहे हैं, यानी कि सड़क ये चौड़ी है, केवल यहाँ पर समस्या ये पानी की है और यहाँ पर सीपेज तरीके से नहीं हो पाता है। संघर्ष समिति के लोग जो कल आंदोलन कर रहे थे उनका साफ तौर पर यही कहना था कि ना ही नगर निगम इस ओर ध्यान दे रही है और IIT ISM का भी जो पानी है वो यहीं पर आकर लग रहा है। इस पानी को, इस जो नाली के पानी को सही तरीके से कहाँ पर जाना है इसे लेकर कोई सही निर्णय नहीं लिया जा रहा, जिसकी वजह से ये समस्या काफ़ी आम हो गई है। अभी भी हम यहाँ पर मौजूद है और इतनी बदबू आ रही है। जो लोग यहाँ पर 24 घंटे जिनकी यहाँ पर दुकान है, जो यहाँ पर रहते हैं, उनके लिए वाकई में एक बहुत बड़ी चुनौती है। अब देखते हैं कि कब तक इस समस्या से लोगों को परमानेंट सोल्यूशन मिलता है, क्योंकि ये टेम्पररी सोल्यूशन, अगर बारिश होती है तो वापस से वही स्थिति देखने को मिलेगी, स्थिति जस की तस हो जाएगी। तो देखते हैं कि कब तक इस समस्या से लोगों को निजात मिल पाता है और कब एक सही फैसला लिया जाता है। इस तरह की तमाम अपडेट्स हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। अपने सहयोगी संतोष के साथ Shambhavi Singh, the news post, Dhanbad.